नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। संसद के बजट सत्र का दूसरा चरण आज से शुरू हो गया है। पहले ही दिन वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण लोकसभा में जम्मू कश्मीर का बजट पेश करेंगी। जहां एक तरफ सरकार की कोशिश होगी कि बज, इस बजट को पास कराने समेत तमाम जरूरी कामकाज जल्दी जल्दी निपटाए जाए, वहीं विपक्ष पीएफ पर ब्याज दर घटाने, बेरोजगारी, महंगाई और यूक्रेन में फंसे भारतीयों का मुद्दा उठाने के लिए तैयारी कर चुकी है। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने ट्वीट करके उम्मीद जताई है कि बजट सत्र का दूसरा चरण शांतिपूर्वक चलेगा। सांसद मनीष तिवारी ने रूस यूक्रेन युद्ध और यूक्रेन में फंसे भारतीयों की निकासी पर चर्चा के लिए लोकसभा में स्थगन प्रस्ताव दे रखा है। एक तरफ विपक्ष अलग अलग मुद्दों पर सरकार को घेरने की कोशिश करेगा, वहीं पांच राज्यों में आए विधानसभा चुनाव परिणाम को लेकर के सत्ता पक्ष काफी उत्साहित है। यदि पंजाब को छोड़ देते चार राज्यों में बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। लिहाजा बीजेपी की तरफ से यानी सत्ता पक्ष की तरफ से भी कोशिश होगा कि विपक्ष के वार को भोथरा किया जाए और उन्हें बताया जाए कि आप देख लीजिए कि जमीन पर कहां खड़े हो। तरह संसद की कार्रवाई पे हमारी नज़र रहेगी और जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।